जरा गौर से देखी लोगतंत्र में ऐसी दुरलभ तस्वीरें शायथ ही आपको देखने को मिले ये नजारा नार नौंद से जेजिपी विधाय के रामकुमार गौतम का घर है और विधाय की घर की बाहर सैकडों महिलाएं और किसान जोली फिला कर एक वोट के लिए गुहार लगा रही है जिहां एक वोट दरसल कल दस मार्ज को विधानसवा में सरकार के खिलाफ अव विश्वास प्रिस्ताफ आ रहा है कल ही उस पर चर्चा होगी और कल ही वोटिंग भी होनी है ऐसे में नार नौंद के किसानों ने रामकुमार गौतम के आवास पर पहुँचकर सर खिसानों का कहना है कि हमने हजारों वोट देकर रामकुमार गौतम को विधायक बनाया है और अब विधायक महोदिय से सिर्फ एक वोट जोली पिला कर मांग रही है ताकि खत्रे में बड़ा खिसानों का अस्तित्व लुटने से बच सके देखिए दस तारीक और याना की विधान सवा के अंदर एक आविशवास प्रस्ताव लागए है और जेजेपी और बीजेपी सरकार के खिलाप जो जेजेपी और बीजेपी सरकार जो 281 किसान सही दो चुके हैं उन किसानों के अवी जो एक सभ़त भी नहीं बोलना चाहरी जो जय जifi बीजेपी शरकार किसान जो लगाता है तीन महीने से जयादा समय दिल्ली के अंदर बेठ या उनके विशे मैं सभ़त नहीं बोलना चाहरी जो सरकार किसानों के ऊपर नाजायज तरीके से जूटे में बना रही है उस सरकार के खिलाप में बोट डालने के लिए आज हम नार्णून्द के पूरे अलका से गाउं गाउं से किसान और मजदूर आया है और ये मांग करी है हमने जो है हमारे जो विदाय के माननी रामकुमार गोत्तम जी से जोली करके हमने उनका एक बोट मांगया है क्योंकि तीन च्यार बार उन्होंने अलक्सन लड़े हैं हमने बार बार उनको बोट डाला है आज पहली बार किसान मजदूर उनका एक बोट लेने आया है और वो बोट जो जनता की बोटों से ही उनका एक बोट बन्या है इसलिए आज हम उनके गर के बार बैठे हैं और उनसे बोट की अपील की है कि किसान और मजदूर के पक्स में बोट डाले ताकि इस अंदोलन को मजबूत की है धर्ती का सीना चीर कर देश का पेट भरने वाले किसान आज जोली पहलाने को इसलिए मजबूर है कि 103 दिनों से चल रहे आंदुलन के बावजूत केंदर की मोधी सरकार ने उनकी मांगों को माने से इंकार कर दिया है किसानों के मुख्य तौर पर केवल दो ही मांग है तीनों क्रिशी कानूनों की वापसी और MSP पर कानून लेकिन सरकार इन दोनों मांगों को पूरा करने से पीछे हट रही है सरकार और किसानों के भी छिड़ी इस जंग में अब तक 280 किसान अपनी जानकवा चुके हैं लेकिन ना किसान जिद छोड़ रही है और ना ही सरकार जुकने को तयार है हर्याणा में किसानों ने भाचपा जेजेपी की गडबंदन सरकार को गिराने के लिए और विश्वास प्रस्ताव का समर्थन कर दिया है लेकिन देखना ये होगा कि जिन किसानों के आगे हाथ जोड़ कर नेता वोट के अपील करते हैं वोने तक किसानों की जोली में एक वोट डालते हैं या फिर सत्ता सुक के लिए किसानों के फरियात को दरकिनार कर देंगे नारनौन से हरकेश जांगडा पंजाब केस्री टीवी किसान एक तार